जय हिंद दोस्तों, अग्निवीर आर्मी भर्ती 2023 आंसर की के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। आप में से कुछ स्टूडेंट का सवाल आ रहा था कि इसका आंसर की रिलीज होगा या नहीं होगा, क्योंकि आप सभी को पता है इंडियन आर्मी अग्निवीर का जो आपका रिजल्ट है, यानी कि जो आपका सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट है, ये आपको 20 मई को देखने को मिल जाएगा। यानी कि 20 मई या 21 मई, इन दोनों डेट में से किसी भी डेट को जो है आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। यानी कि 20 मई को रिजल्ट आने की पूरी संभावना है और मैंने इसके बारे में आपको पहले भी बताए थे, क्योंकि जब इस भर्ती का शेड्यूल का नोटिस आया था उसमें जो है डेट आपका दिया गया है। तो 20 मई या 21 मई को जो है आपका सीबीटी एग्जाम का रिजल्ट डिक्लेयर कर जाएगा। और अभी तक आप सभी को पता है कि जो इसका आंसर की है, यानी कि सीबीटी एग्जाम का जो है आंसर की अभी तक रिलीज नहीं किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे जानते हैं कि आंसर की जो है इसका इस बार रिलीज होगा या नहीं। तो आप सभी को पता होगा कि जो अग्निवीर आर्मी का है ये फर्स्ट टाइम जो है आपका ऑनलाइन एग्जाम यानी कि सीबीटी एग्जाम कंडक्ट कराया गया है। इसके पहले जितने भी एग्जाम होते थे आर्मी का वह ऑफलाइन होता था और ऑफलाइन एग्जाम में आप सभी को पता होगा कि आंसर की जो है आपका रिलीज नहीं किया जाता था। लेकिन इस बार जो है आपका सीबीटी एग्जाम हुआ है तो आंसर की आना जरूरी है। और आंसर की आने के बाद काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो किसी प्रश्न पर डाउट होता है तो वहाँ पे जो है वे ऑब्जेक्शन लगा देते हैं। यानी कि किसी भी प्रश्न पर अगर डाउट हुआ और उसके आंसर पर डाउट हुआ तो ऑब्जेक्शन जो है कैंडिडेट के द्वारा लगाया जाता है। तो ये तो यहाँ पे कन्फर्म है कि इस बार जो है फर्स्ट टाइम आपका एग्जाम हुआ है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे कन्फर्म आपको कोई भी नहीं बता सकता है कि इसका आंसर की जो है इस बार रिलीज होगा या नहीं होगा, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम एग्जाम हुआ है। इसके पहले अगर ऑनलाइन एग्जाम हुआ रहता तो पता चलता कि हाँ इसका आंसर की रिलीज किया जाएगा या नहीं। तो यहाँ पे बात करें इसका आंसर की का, तो देखिए दोस्तों अगर आपका आंसर की जो है पंद्रह मई तक, यानी कि अग्निवीर आर्मी के तरफ से पंद्रह मई तक इसका आंसर की रिलीज नहीं किया जाता है तो इसका मतलब होगा कि आपका आंसर की जो है नहीं आएगा, डायरेक्ट जो है आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा। लेकिन अगर आपका 15 मई तक आंसर की आने की संभावना है, हालांकि आंसर की आना भी चाहिए, क्योंकि आंसर की आने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट का जो भी डाउट होता है प्रश्न को लेकर उस पर ऑब्जेक्शन लगाते हैं। लेकिन दोस्तों ये फर्स्ट टाइम एग्जाम हुआ है, इसलिए कन्फर्म पता नहीं चल रहा है कि इसका आंसर की रिलीज होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे बात करें 15 मई तक अगर आपका आंसर की आ जाता है तो सही है, अगर आंसर की आपका नहीं आता है तो डायरेक्ट जो है आपका रिजल्ट ही देखने को मिलेगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। हालांकि आंसर की आना चाहिए, लेकिन आएगा या नहीं आएगा इसको लेकर कोई भी ऑफिशियली जानकारी जो है अग्निवीर आर्मी के तरफ से नहीं दिया गया है। तो रिजल्ट तो आपका कंफर्म है कि 20 मई को जो है आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, 20 या 21 मई को। तो आप सभी रिजल्ट का इंतजार कीजिए, हालांकि आंसर की भी आना जरूरी है। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।